नमस्कार मित्रो, मित्रो लेक्चर नूमर थर्ड में वर्ड मैप में आपका स्वागत है और यह लेक्चर जो है होगा नौर्थ अमेरिका का थर्ड लेक्चर होगा इसके पहले हम नौर्थ अमेरिका के पस्टिमी कॉडिलेरा कर चुके थे प्लैटू कर चुके हैं ठीक है और जो है मैंने island और bay state ये सारी चीजे cover कर चुके हैं तो अब हम लोग ये तिसरे वीडियो में करेंगे क्या सबसे पहले ये जान ले हम लोग इस वीडियो में lakes के बारे में cover करेंगे तो और lakes प्लस important cities जो इसके आसपास हैं तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं टिक्स का नाम है यहां पर आपको कनाड़ा में कनाड़ा के सभी जो लेक हैं क्रम से याद हो जाएंगे उत्तर से दच्छड तो बस आज रहने दो wine मतलब कि कोई दो मित्र है और या कोई भी हो सकते हैं वह wine पी रहें तो दूसरा मित्र कहता है पहले मित्र से भाया आज जो है wine रहने दो तो B S बस आज रहने दो जोडने के लिए है wine तो B से हो गया मित्रों great beer lake S से हो गया great slave lake A से हो गया अथाबास का lake R से हो गया reindeer lake उसके बाद W से हो गया winpeg winpeg lake, winpeg एक जगे हैं भी है मित्रों यह है winpeg, ठीक आप देख़ते हैं यहाँ ठीक आगे आते हैं मित्रों अब हम इन ही को जो है आपको map में दिखा देते हैं कहां पे कौन सी चीजे हैं यह मेरा map यूज किया गया है इस map में हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले आते हैं मित्रों यहाँ पे हमने आपको बोला था great bear lake तो यह देखें मित्रों यह है great bear lake यहाँ पे दिख रहा होगा आपको bank island यह सब पिछले वीडियो में हो जुगा था तो great bear lake है यहाँ देखिए उसके बाद मित्रों great bear lake के बाद S से हो गया slave lake और यह है great slave lake और great slave lake के पास एक city है जिसका नाम है yellow knife दिख रहा होगा great bear lake में क्या आपको देखने लायक है वह देखिए मित्रों great bear lake में जो आपको देखने लायक है वह यह है यहाँ देखिए यह dash dash एक line यह बनी हुई है यह जो dash line है यह Arctic circle है मतलब 66 and half North की जो अच्छांस रेखा है वह है ठीक है और यह किसके उपर से होके जा रही है यहाँ भी प्रश्न बन सकता है मित्रों यह होके जा रही है great bear lake से बस आज रहने दो wine तो बस हो गया सा हो गया slave यहाँ पर yellow knife है उसके बाद मित्रों उसके बाद जड़ा सा फिर से जूम करेंगे और बस आज आज से था मित्रों अथाबास का तो यह है अथाबास का उपर देखिए अथाबास का है बस आज रहने दो wine wine मतनर w तो यहां देखें मित्रों एकदम नीचे यहां पर देखिए यह है आपका लेक-विन्पिक और यहां पर विन्पिक लेक भी है मित्रों और मेंटॉबा जो प्रांत है मित्रों मेन्टॉबा जो प्रांत है उत्तर से दच्छड यह जो ट्रिक था जो आपने ट्रिक यहां पे देखा होगा यह तो यहां जो काम करता है यहां उत्तर से दच्छड के क्रम में है मित्रो ठीक है तो यह हो गया आपका तो यहां देखें मित्रो यहां पे इसके ऊपर से किसके ऊपर से Great Bear Lake के ऊपर से Arctic Circle 66.5 North गुजरती है नौर्थ वेस्ट टेरिटरी की राजधानी यलो नाइफ ग्रेट स्लेव लेक के तड़ पर आगे आते हैं मित्रों और यहां देखिए फिर मैनिटोबा प्रांत की राजधानी विन्पेग विस्की ग्यहूं की सबसे बड़ी मंडी है जो विन्पेग लेक के तड़ पर आगे आते हैं मित्रों अब हम पढ़ेंगे इम्पॉर्टेंट लेक्स ओफ इम्पॉर्टेंट लेक्स ओफ नौर्थ अमेरिका नौर्थ अमेरिका के इम्पॉर्टेंट लेक्स पढ़ेंगे तो यहां ट्रिक्स ओर ग्रेट लेक्स ओफ यूस से तो सबसे पहले जो ट्रिक्स है मित्रों वो देख लीजे सुपर मैन हेल और help everyone, तो S से हो गया superior, M से हो गया Michigan, H से हो गया Huron, Erie, Ontario, तो ये जो आपके जील है, तो है क्रम से, और क्रम से है ये, मतलब कि आपको left to right, map में left to right मिलेंगे ये आपको, मतलब कि पस्चिम से पूर्व में, पस्चिम से पूर्व की तरफ ये सजे हुए है, ये code ऐसा है, तो super man help everyone, मित्रो, इतने area को मिला के, great lakes वोला जाता है, तो सबसे पहले देखिए, superman, तो मतलब superior, देखिए, ये है superior, और यहाँ देखिए, इस side कनाड़ा है, इस side ये से है, फिर उसके बाद देखिए, मिसिगन, ये है Michigan, लेकिन इस side, इस side मतलब ये पूरा का पूरा देखिए, ये से में, एक प्रश्निया भी बन सकता है, कि Michigan Lake कहां आवस्तित है, तो Michigan Lake पूरा का पूरा ये से में आवस्तित है, बाकी सारी लेक ये देखिए, सब border पर आवस्तित है, फिर देखिए, Huron, Huron देखिए, तो इधर कनाड़ा है, इधर ये से है, फिर देखिए मित्रो, Eerie, इधर देखिए, कनाड़ा इधर ये से, फिर है Ontario, Ontario भी इधर कनाड़ा है, इधर ये से है, मतलब कि एक, दो, तीन, चार, पांच, इस पांचो लेक में, चार, तो दोनों सेर करते हैं, बारडर और एक, Michigan, वो टोटल ये से में है मित्रो, ठीक है, अब जड़ा सा एक चीज औ पर मित्रों, सुपीरियर उच भूम में, लोहा और ये सारी चीज़े यहां बहुत प्राप्त होती हैं, जिसकी वज़ा से, एक ये सहर है, डुलूथ, देखिए, अंडरलाइन में अपने मेप में किया हुआ है, डुलूथ में, आटो, मोबाइल्स वगरा यहां पर बनती है ऐसे ही मित्रों देखिए, सुपीरियर मिजिगन नीचे है, फिर ये हिरॉन, तो सुपीरियर और हिरॉन को एक कैनल से जोडा गया है, जिसका नाम है सू कैनल, S najwię O, सू कैनल, ठीक है, उसके बाद मित्रों, अच्छा एरिया देख आप, सुपीरियर, सुपीरियर के बाद हीर थोड़ा बड़ा एरिया में दिख रहा है तो ऐसे चीज़े आप देखते रहे हैं बाकी करम से तो याद ही हो गया सुपर मैं हेल्प एब्रीवन फिर आगे देखते हैं और हिरॉन में देखिए मित्रो एक यहां पर कनाड़ा साइड एक सहर है जिसका नाम है सड़बेरी और हो द्योग अगरा मिलता है फिर ऐसे ही हमिल्टन एक सेटी है यहां देख लीजे आप फिर हमिल्टन के बाद और ऊपर आएंगे तो यहां पर भी थोड़ा हमारा यह मौन्ट्रियल है ठीक है और क्यूबेक है तो यह सारी चीज़े आप देख सकते हैं थोड़ा मैप और कौनादा की सीमा पर अवस्थित है फिर है सूपिरियर झूबेक हैうん देखना क्या है इसके नाम में सागर लगा हुआ है तो यिस्या नहीं समझना है दूसरा या खारा पानी मतलब कि मीठे पानी का झील नहीं है चूकि कैलिक अब अब ऐसा तो बोलेगा नहीं सबसे पर जहां बात आएगी मीठे पानी की तो सुपीरियर जील सबसे बड़ा है ठीक है इवन सुपीरियर जील इतना बड़ा है कि मीठे पानी की आने वाले दो-तीन करम के जोड़ने के बाद इसके पास नहीं पहुंसते हैं हलाकि आप उसको गूगल वगरा पकर करके देख सकते ह मैंने बताया ना कि यह जो आपका लेक था ऐसे जो है यह एक सुपीरियर उचुभूम पर अवस्तित है जहां पर लोहे का परयाप्त यहां पर प्राप्त होता है लोह आयस को वगरा तो USA में मिसाबी रेंज में लोह आयस की उपलबधता के काराड़ी सुपीरियर जील के त पर ब्रूत में लॉह उद्योंका विकास हुआ है तो धियान देना है ब्रूत में लॉह उद्योंका विकास हुआ है जोरने के लिए सुकैनल होता है इस नहर के समीब कनाडा में Salt-Scent Mary बंदरगा अवस्थित है तो इसको चली मैप में देख लेते हैं ये रहा हमारा Salt-Scent Mary ठीक है और इसका ये डॉट बना हुआ है Salt-Scent Mary यहाँ पर यह ठीक है Salt-Scent Mary मिल गया हमें अब आ गयाते हैं हिरोन जील के उत्तर में कनाडा का सेड़बरी है कनाडा मैंने आपको दिखाया था जहाँ पे निकिल के उत्पादन का सरदिंग महपूर केंदर है और निकिल के साथ-साथ मित्रों कॉपर और प्रेट्रम भी यहाँ पे मिलता है क्योंकि यहाँ पे आपको मैं पिछला वीडियो धियान होगा अपलेशियन माउंटेन था जहाँ पे मैंने एक ट्रिक भी बताया था कोईला ऊपर उत्तर में को और नीचे लोहा तो मतलब उत्तरी छेत्र के अपलेशियन में कोईला मिलता है दच्छडी भाग में लोहा मिलता है इस वज़ा से इस छेत्र में क्या प्राप्त हो यहाँ बनता है लोह उत्तर बनते हैं तो मतलब यह पुरा बेल्ट ही यहाँ पे लोह उत्तर वेरा काफी प्राप्त होते हैं मतलब लोहे के उत्तर वेरा हैं मिलेंगे फिर पेंसिलवेनिया से कोईला या आपका उस छेतर में आ जाएगा अपलेसियन माउंटेन वाले से ही ग्रीट लेक्स के इस छेतर में लॉइस पात उत्यों का सर्व दिकास हुआ कोई दिकत नहीं मित्रों बड़े आसानिस कर लेंगे एक तो आप अपलेसियन वाला बता दीजे का उपर कोईला नीचे लोहा दूसरा सुपीरियर उच भूम में सुपीरियर लेक है और यहां पे उच भूम में मिसाबी रेंज वगरा में लोहा प्राप्त होता है तो इस वज सिकागो और गैरी सिकागो बिल्कुल पास पास में है ऐसे मैं आपको दिखा दूँ एक सिकागो है और यह मिलवावकी है तो यहां तक किसान खेती वगरा बहुत होती है गैरी और सिकागो किसान के उपकरण मिलते हैं इस वज़ज़ा से इसे अग्रिकल्चरल बेल्ट भी बोलते हैं कहां से गहां तक सिकागो से मिलवावकी तक और गैरी पर फिकागो हो सिकागो क्यों ध्रशिज़ाव क्यों चार तरफ से प्रएं की जो जंग्सन नहीं प्रकार से मतलब इधर से आता है अच्छा एक चीज बताइए जंक्सन और इस्टेशन में क्या आंतर है वह यह जंक्सन और इस्टेशन जंक्सन वह होता है जहां से किसी प्लेटफॉर्म पर आयर ट्रेन यहां से जब कहीं सिर्फ एक दो ही जगां सिटी को जोड़ता हो तब जंक्सन है लेकिन कहीं ऐसे भी जा सकता है ऐसे भी जा सकता है तो उसे फरी जब यह सिती हो तो उसे जंक्सन बोलते है और जब सिर्फ एक रूट फिक्स होता है तो उसे क्या बोलता है उसे बोलता है श्टेशन ठीक है तो ऐसे ही यहां सिकागो में चारू तरफ से आन हाँ यहां हो गया था मित्रों सुपीरियर तो लोग उद्धिक का सरदिक विकास हुआ है फिर आगे देखिए सिकागू युस्टे में तीसरा जंसंख्या वाला सहर है यहां युस्टे की सभी दिसाओं से आने वाली रेल मार्क और सड़र मार्क को मिलने कारड ही युस्टे का परिवहन फोकस केंदर भी है जहां USA का सबसे बड़ा ये जंसन है यहां पर ये पहुचा दिया यहां है अगे बढ़ते हैं मिसगन जिल के तट पर सीकागों से मिलवाव erg की मैंने आपसे कहाँ था कि यहां पे गएरी है यहां सिकागों यहां यह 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 तुह यहां तक देखेगा किसी के उपकर्ड और मसीन के विकास होने के विकास के के युशे का अगरिकल्च्रल implement build कहते हैं तो अगर कोई पुछेगा योसे का agricultural implement build कहां है तो यह यहाँ पे हो गया इसी का जोड़ के आप इंडिया में कोई विकास के बारे में बोल सकते हैं कि हमारा जहां पे जैसे हरिगाणा छेतर में हम ऐसा कुछ कर सकते हैं फिर आईए इरी जील के तटपर अवस्थित डेट्रॉइट यह भी देखा था हमने योसे में आटम वाइल उद्यक का सबसे बड़ा केंदर है और एक कैनल और है वेलंड कैनल बोलते हैं यहाँ इरी को उन्टेरियों से जोड़ता है तो एक कैनल यह हो गया एक होगया तुम्हारा सुके नल जो कि सुपीरियर को हिरॉन से जोड़ता है और बीच महाम इजिगन तो रहता है और इस वे सल्ट सेंट मैरी है छे कैह और यहाँ पे हिरॉन के तटपर है साटबरी है जहां निकल मिलता है छएक और काउपर और में přिलेटनम भी मिलता है तो देख देखे ही नित्रों लेक इरिकों न्टैरियो लेक से जोड़ता है इस नहर के समीप हैमिल्टन कनाड़ा में लौस पर उत्वाक्ष। पूर्ञ का महाथपूर के इंदेर है तो हैमिल्टन कभी जूप साहर मिलान जल प्रपात उत्तर अमेरिका में सबसे उचा जल प्रपात है तो मैंने आपको बताया था कि जो ये अपलेसियन माउंटेन है मैंने ऐसे कहा था आपको ऐसे कि भई हमालो ये हमारा माउंटेन है ऐसे तो यहां से ऐसे नदियां जो आएंगी ऐसे गिर पड़ती है यहां पर क् को बोलते है फॉल लाइन या प्रपाथ तो इसी में जो नियागरा जल प्रपाथ है वो सबसे उंचा जल प्रपाथ है और जो की कनाड़ा और इधर युस्टे की बीच में है जो आपका कैनल है यह जो कनाड़ा सर्जिंसल सहर है इसे उंटर्यों के जील के मद्ध में इन दोन मिल भी रा डे, इरी, रा, डेट्राइट याद करना पड़ेगा वेलेंड कैनल आपको याद ही हो जागया सु कैनल याद ही है ठीक है सट्बरी याद हो गया सट्बरी ज्जी जील केर फेमसी सल्च निकल के लिए उन्टारियों जील ग्रेट लेक्स की सबसे छोटी जील एवरी वन या से एक नदी निकलती है suis जेल से से ड्म नदी निक़ती है जो कि मैं पहले वीडियों की फिर्फ रिंस की खाड़ी में गिरती है इस चरोत के समी किश्टम बंदरगाया इस्ती सत 이렇ु चैन्या रेल इंगि केंद्र है ठीक है Kingston Rail Engine और चली मैं आपको इबार मैप पास ले चलता हूँ ये तो देखे यहां पे यहां पे मैंने बनाया ही भी हुआ है कि यहां देखो Ontario से यह सेंट लॉरेंस सेंट लॉरेंस में रिवर जा रही है और इसी के पास इसी के पास Kingston है और Kingston देखे हैं मैंने लिखा भी अब मित्रों हम लोगों दूसरी जनाप पहुचेंगे जिसको बोलते है Great Salt Lake उटाह राज है कि यह उसे में जहां पे Great Salt Lake है जो की पहले मीठे पानी की जील हुआ करती है जिसे बोने विले बोलते हैं बोने विले ठीक है इस जील के तट पर उटाह राज की राज़ानी Salt Lake City अ एक दूसरा लेक है लेक मीड कुल्रेडो नदी पर निर्मित हुवर बाउल्डर बांध तो सबसे पहले हुवर बाउल्डर बांध कहा है कुल्रेडो नदी पर है और उसका जो लेक है वो लेक मीड है तो इस बांध का एक जलास है जो की एक मानो निर्मित जील है तो समझ मे इसकी Salt Lake City है और यह है Great Lake Great Salt तो मैंने आपको अभी बताया कि Great कुरामा बन गया यह तो Great Salt Lake Great Salt Lake तो यह पहले जो है क्या हुआ करता था यह पहले मीठे आप दूसरे मैप में देखा दूँ चलो दिखाई देता हूं देखिए मित्रो यहां पर यह जो रिवर है यह तो इसी रिवर पे एक डैम बना है जिसका नाम है Hooger Bowlder Damn और Hooger Bowlder Damn के लिए एक lake बनाया जिसका नाम है lake mead जो कि Colorado नधी पे जो dam बना गया है Hooger Border और उसी dam का यह हो गया हमित्रों Lake Mead, Colorado नधीर पर निरमित Hooger Bowlder بाओंद का यह जलास है जो कि एक प्रकार का मानोना में जिल है जो एक हमित्रों एंड दे लास्स लेक्चर ओफ नॉर्थ अमेरिका वो होगा रिवर्स ओफ नॉर्थ अमेरिका जो की इंपोर्टेंट है हम तो कहेंगे यही सबसे आधा इंपोर्टेंट बाकी बच्चों के लिए जैसे UPSC और UPSC और PCS एक्जाम के लिए किसी भी स्टेट का तो वो तो सब लेकिन रिवर्स बहुत पूसते हैं कि वह निव यार किस नदी के तड़ पे है वासिंटन किस नदी के तड़ पे है तो यह सारी चीज़े यहां से इंपोर्टन होगी ठीक है मित्रों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थाक्यों वेरी मुच